Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
इन तस्वीरों को जरा ध्यान से देखिए, ये bulldozer कितना शांत खड़ा है। दरअसल ये तूफान के बाद की शांति है। एक गरीब परिवार की जिंदगी में तूफान लाने के बाद ये bulldozer अब थाने में शांत खड़ा है। अब जरा ये तस्वीरें देखिए, एक तरफ टूटा हुआ घर और दूसरी तरफ बिखरी हुई गृहस्थी। एक तरफ ये टूटी हुई ईंटें पड़ी हैं और दूसरी तरफ घर का सारा सामान बाहर पड़ा है। बर्तन, बाल्टी, बिस्तर, गैस चूल्हे से लेकर घर का सारा सामान बाहर है। लेकिन क्यों, आखिर क्यों घर का सारा सामान बाहर पड़ा है और ये टूटी हुई ईंटें? दरअसल bulldozer ने इसी घर को तहस नहस कर दिया। एक तरफ योगी सरकार bulldozer से माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करने के बड़े बड़े दावे कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ यही bulldozer गरीब परिवारों को तबाह कर रहा है।
कुल सामान वहाँ निकाल के फेंक देना, हाथ ना छोड़ना है, उनके पकड़ ले रहा, हमके पकड़ ले रहा, लड़का के पकड़ ले रहा, तो सामान निकल गए तब चाय के छोड़ना ना, फोन कर पाना ना कुछ कर पाना, गाड़ी दें मारे के उठाए।
प्रशासन आई थी यहाँ पर?
हैं आए
प्रशासन आई थी मौके पे? पुलिस आई थी? पुलिस
ना ही तो कहाँ फोनवा कर पाना, छोड़बे न करें तो फोन कैसे करें, बाद में आई ना।
aazmagarh के रानी की सराय थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला है, जहां दबंगों ने ये कहर ढाया है। दबंगों ने कोर्ट और प्रशासन के आदेशों को ताक पर रखकर गरीब के मकान पर bulldozer चला दिया। सेठवल के रहने वाले राजबली के परिवार को दबंगों ने बंधक बनाया और घर को bulldozer से ध्वस्त कर दिया। आरोप के मुताबिक दबंगों ने घरवालों को बंधक बनाया और घर का सारा सामान बाहर फेंक दिया। साथ ही पाँच हजार रुपये, एक मोबाइल फोन और कुछ गहने भी दबंग उठा ले गए। अब आशियाना तो चला गया, लेकिन पीड़ित परिवार घर की मांग कर रहा है।
बोलना वो देखना कहना कि घर क्यों गिराया।
हम्म।
हाँ तो वो बंद कैले हाँ लोगन के नहीं आ यहाँ से कोर्ट कचहरी अथुआ कैले रहना है इसमें।
आप क्या चाह रही हैं?
हम्म ए बाबा का चाह रहे हैं, खाए पिए के बाद घर बना हो रहा।
न्याय चाह रहे हैं तो बता दीजिए ना।
हम्म हम्म।
हाँ घर चाहत थीला।
हमको न्याय चाहिए, न्याय चाहिए।
हाँ
ए करते।
हाँ घर चाहिए हमें।
पुलिस और प्रशासन चाहे सुरक्षा के लाख दावे करे, लेकिन ऐसी तस्वीरें अपने आप में बड़े सवाल खड़े करती हैं। इस मामले में आपको बताएं तो घटना के एक दिन पहले पीड़ित परिवार ने कुछ लोगों पर जान का खतरा बताते हुए सुरक्षा की मांग की थी, लेकिन पुलिस की कलाकारी देखिए, पीड़ितों की बात पर कोई कार्रवाई तो छोड़िए, इनकी बात सुनी भी नहीं जाती है। और घटना के बाद जन सुनवाई के दौरान पीड़ित परिवार ने इस मामले की शिकायत एस पी से की, जिसके बाद इस मामले का एस पी ने संज्ञान लिया। एस पी aazmagarh के संज्ञान लेने के बाद मुकदमा दर्ज हुआ और छह आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया। साथ ही पुलिस की लापरवाही और अनदेखी पर एस एस आई नवल किशोर और थाना प्रभारी दिलीप कुमार को निलंबित कर आगे की कार्रवाई शुरू की गई।
जनसुनवाई के दौरान पुलिस कार्यालय में श्री राजबली, जो सेठवल थाना रानी की सराय के निवासी हैं, इनके द्वारा अपनी समस्या बताई गई कि परसों सत्रह तारीख को इनके मकान को कुछ अराजक तत्वों के द्वारा गिरा दिया गया है। इस शिकायत पर तत्काल एस पी सिटी को जांच के लिए रवाना किया गया। एस पी सिटी के द्वारा जांच की गई, आरोप सही पाए गए। इसके संबंध में थाना रानी की सराय पर मुकदमा अपराध संख्या एक सौ अठारह बटा बाईस, धारा तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ बयालीस, चार सौ चौवन, चार सौ पचपन, चार सौ सत्ताईस, पाँच सौ छः और धारा चौंतीस I P C के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत किया गया है। इसमें कुल छः लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बालचंद सोनकर, मखंचू, भीम, अर्जुन, नकुल और चंदन, इन छः लोगों को पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किया गया है। इस प्रकरण में सत्रह तारीख को थाने पर सूचना दी गई थी, परंतु एस एस आई नवल किशोर सिंह और थाना प्रभारी दिलीप कुमार सिंह, इनके द्वारा विधिक कार्रवाई न करते हुए प्रकरण को लंबित रखा गया, जिस वजह से इस व्यक्ति को जनसुनवाई के दौरान पुलिस कार्यालय में आके इसने अपनी शिकायत मुझे बताई। इन दोनों की इस प्रकरण में घोर लापरवाही पाई गई। दोनों को, थाना प्रभारी को और एस एस आई नवल किशोर सिंह को, दोनों को तत्काल प्रभाव से मेरे द्वारा निलंबित कर दिया गया है और एस पी आर ए को इनकी विभागीय जांच आवंटित की गई है।
यूपी पुलिस कहती है सुरक्षा आपकी, संकल्प हमारा, लेकिन ये कैसी सुरक्षा है जहां एक गरीब परिवार जाकर थाने में मदद की गुहार लगाता है, लेकिन पुलिस उसकी एक नहीं सुनती। और अगले दिन दबंगों के हौसले इतने बुलंद कि घर वालों को बंधक बनाते हैं और bulldozer चला देते हैं। उसके बाद कार्रवाई के नाम पर खाना पूर्ति की जाती है। लेकिन सवाल ये कि अगर वक्त रहते पीड़ितों की सुन ली जाती, कोई कार्रवाई की जाती, तो आज पीड़ित परिवार का न घर उजड़ता न गृहस्थी। aazmagarh से UP Tak के लिए राजीव कुमार की रिपोर्ट।